नमस्कार दोस्तों, मैं MAYUR SURYAVANSHI आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों, पिछले वीडियो में आपने देखा कि भारत में राष्ट्रवाद के उदय के कारण क्या थे। अब हम जानते हैं कि राष्ट्रवाद के उदय के जो कारण थे उन्होंने भारत में भारतीयों को स्वतंत्रता प्राप्ति के लिए प्रेरित किया और इस स्वतंत्रता प्राप्ति के तीन चरण हम पिछले वीडियो में समझ चुके हैं। पहले चरण की आज चर्चा की जाएगी और पहला चरण है भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना से लेकर 1905 तक का। आंदोलन का प्रथम चरण उदारवादी राष्ट्रीयता का युग कहलाता है। 1885 ईस्वी में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना के साथ ही इस उदारवादी राष्ट्रीय नेतृत्व का वर्चस्व हो गया। तात्कालिक उदारवादी राष्ट्रवादी नेताओं में प्रमुख थे दादा भाई नौरोजी, महादेव गोविंद रानाडे, फिरोज शाह मेहता, सुरेंद्रनाथ बनर्जी, दिनशाह वाचा, व्योमेश चंद्र बनर्जी, गोपाल कृष्ण गोखले, पंडित मदन मोहन मालवीय जी आदि। इन सभी नेताओं ने कांग्रेस की स्थापना के आरंभिक 20 वर्षों के उसकी नीति अत्यंत ही उदार थी, इसलिए इस काल को कांग्रेस के इतिहास का उदारवादी राष्ट्रीयता का काल माना जाता है। संस्थापक सदस्यों में भारतीयों के लिए धर्म और जाति के पक्षपात का अभाव था। मानव में समानता, कानून के समक्ष समता, नागरिक स्वतंत्रताओं का प्रसार और प्रतिनिधित्व संस्थाओं के विकास की कामना करते थे। उदारवादी नेताओं का मानना था कि संवैधानिक तरीके अपनाकर ही हम देश को आज़ाद करा सकते हैं। इस समय कांग्रेस पर समृद्धशाली मध्यम वर्गीय बुद्धिजीवियों, इनमें वकील, डॉक्टर, इंजीनियर, पत्रकार एवं साहित्यकार सम्मिलित थे, आदि लोगों का प्रभाव था। उदारवादी नेताओं को अंग्रेजों की न्यायप्रियता से पूर्ण निष्ठा थी और वे अंग्रेजों को अपना शत्रु बिल्कुल नहीं मानते थे, बल्कि मित्र मानते थे। ये नेता प्रार्थना पत्रों, निवेदन, स्मरण पत्रों एवं शिष्टमंडलों के द्वारा सरकार के सामने अपनी मांगों को रखते थे। इस काल में कांग्रेस ने देश की स्वतंत्रता ही नहीं अपितु कुछ रियायतों की भी मांग की। कांग्रेस की मांगों ने विधान परिषदों का विस्तार, परीक्षा की न्यूनतम आयु में वृद्धि, परीक्षा का भारत और इंग्लैंड में एक साथ आयोजन, अधिक भर्ती, वायसराय तथा गवर्नर की कार्यकारिणी में भारतीयों को अधिक प्रतिनिधित्व आदि शामिल थे। ये मांगे हीन से हीन शब्दों में याचना के रूप में संवैधानिक ढंग से प्रस्तुत की जाती थी। इसके लचीलेपन एवं संयत व्यवहार के कारण ही तिलक जैसे उग्रपंथी नेताओं ने इसे राजनीतिक भिक्षावृत्ति की संज्ञा दी थी। कांग्रेस की लोकप्रियता के बारे में अगर बात करें तो धीरे-धीरे इसकी लोकप्रियता बढ़ रही थी। पहले इस संस्था का प्रतिनिधित्व बौद्धिक वर्ग के लोग ही करते थे, पर कालांतर में यह संस्था जनसाधारण की संस्था बन गई। अपनी लोकप्रियता के कारण ही संस्था ने तात्कालिक संस्थाओं में सर्वाधिक बड़ी राजनीतिक संस्था का आकार ग्रहण कर लिया। प्रतिवर्ष होने वाले अधिवेशनों में प्रतिनिधियों की संख्या में अभूतपूर्व वृद्धि होने लगी। कांग्रेस के अधिवेशनों में सदस्यता की संख्या में वृद्धि क्रम का यह अनुक्रम सतत जारी रहा।
कांग्रेस के प्रति सरकार का दृष्टिकोण किस प्रकार का था, इस विषय पर अगर बात की जाए तो कांग्रेस की स्थिति मजबूत होने लगी। उसने मांगों को सरकार के सामने अधिक मजबूती से रखना आरंभ कर दिया, जिसका परिणाम यह हुआ कि सरकार कांग्रेस की आलोचना करने लगी। 1887 के पश्चात तो कांग्रेस के प्रति सरकार का रुख और कठोर हो गया। लॉर्ड डफरिन, जिसने कांग्रेस की स्थापना में सहयोग किया था, इसकी आलोचना करते भारतीय जनता के प्रतिनिधित्व का दावा बेबुनियादी लगता है। कांग्रेस तो एक ऐसे नगण्य अल्पमत का प्रतिनिधित्व करती है जिसको एक शानदार और विभिन्न रूपों वाले साम्राज्य के शासन की बागडोर हरगिज नहीं दी जा सकती। इस बारे में अंग्रेजी समाचार पत्र ने लिखा है कि यह तो छिपे वेश में एक ऐसी राजद्रोही संस्था है जिसने न तो जनता का प्रतिनिधित्व प्राप्त है और न ही जिसका कोई मूल्य है। ब्रिटिश भारत की सरकार ने मुसलमानों को कांग्रेस से अलग करने के लिए उनमें विरोध की भावना को भरना शुरू किया और इन प्रयासों की काफ़ी सफलता मिली। लॉर्ड कर्जन ने यहाँ तक कह दिया कि कांग्रेस अपने पतन की ओर लड़खड़ाती हुई जा रही है और कर्जन की महत्वाकांक्षाओं में एक यह भी है कि वह उसकी शांतिमय मृत्यु को सहायता कर सके। धीरे धीरे सरकार की नीतियां भारतीयों के प्रति उदारता की जगह कठोर होती गई। अब वह फूट डालो और राज करो की नीति का पालन करने लगी। सरकार को कांग्रेस के दमन में इसलिए सफलता नहीं मिली क्योंकि इस संस्था को विशाल भारतीय मध्यम वर्ग का सहयोग प्राप्त था। डॉक्टर आर सी मजूमदार के अनुसार ब्रिटिश सरकार तथा नौकरशाही के कांग्रेस विरोधी षड्यंत्र अपने उद्देश्य पूर्ति के लिए इसलिए सफल न हो सके क्योंकि वे इस बात को जानने में असमर्थ रहे कि कांग्रेस की शक्ति का मूल आधार मध्यम वर्ग है, धनी दान दानी लोग नहीं। कांग्रेस के विषय में कई विद्वान इसकी आलोचना करते हैं, जैसे कर्जन ने कांग्रेस को गंदी चीज और देशद्रोही संगठन कहकर संबोधित किया। तिलक ने कहा कि यदि हम वर्ष में एक बार मेंढक की तरह टर्राएं तो हमें कुछ भी मिलने वाला नहीं। लाला लाजपत राय ने कांग्रेस सम्मेलन को शिक्षित भारतीयों का वार्षिक राष्ट्रीय मेले की संज्ञा भी दी। अश्विनी कुमार दत्त ने कांग्रेस के सम्मेलन को तीन दिनों का तमाशा कहा। विपिन चंद्र पाल ने इसे याचना संस्था की संज्ञा दी। इस प्रकार अगर बात कर लें उदारवादियों का इंग्लैंड में प्रचार किस प्रकार का रहा, तो 1887 में दादा भाई नौरोजी ने इंग्लैंड में भारतीय सुधार समिति की स्थापना की। वहीं विलियम डिग्बुई की अध्यक्षता में इंडियन लीग की स्थापना 1888 में ही की गई। 1889 में कांग्रेस की ब्रिटिश समिति बनी जिसमें इंडिया नाम की एक मासिक पत्रिका का प्रकाशन किया गया। 1890 ईस्वी में कांग्रेस की ओर से इंग्लैंड भेजे गए प्रतिनिधि मंडल में Surendra Nath Banerjee, W C Banerjee, A O Hume सम्मिलित थे। 1899 में विपिन चंद्र पाल इंग्लैंड गए। इन समस्त प्रयासों का प्रतिफल यह रहा कि इंग्लैंड में भारतीय जनमानस की समस्याओं के प्रति सहानुभूति रखने वाले एक गुट का निर्माण हुआ।
बहुत से आलोचकों ने उदारवादी राष्ट्रीय नेताओं की उपलब्धियों की आलोचना की। उग्रवादियों ने उदारवादियों की आवेदन निवेदन की नीति को भिक्षा मांगने की नीति कहकर खिल्ली उड़ाई। इस संबंध में लाला लाजपत राय ने लिखा है कि 20 वर्ष तक रियायतों और दुखों को दूर करने में असफल संघर्ष के पश्चात इन्हें रोटी के बदले पत्थर प्राप्त हुए। इस बात में संदेह नहीं कि इनकी तात्कालिक उपलब्धियां नगण्य थी और 19वीं शताब्दी के ब्रिटिश शासन की बदली हुई प्रवृत्ति के कारण उनकी कोई राजनीतिक धारणाएं गलत साबित हुई। यदि हम दादा भाई नौरोजी, सर फिरोज शाह मेहता, सर दीन शाह वाचा, गोपाल कृष्ण गोखले, सुरेंद्र नाथ बनर्जी के साथ न्याय करें तो यह स्वीकार करना पड़ेगा कि ये लोग समकालिक भारतीय समाज के सबसे अधिक प्रगतिवादी तत्व हैं और सच्चे देशभक्त हैं। इन लोगों ने 1886 में एक लोक सेवा आयोग नियुक्त करवाया था। 1892 में भारतीय परिषदों को अधिनियम पारित करवाया। सरकार ने उनके अनुरोध पर ही भारतीय व्यय की समीक्षा के लिए 1896 में वेल्बी कमीशन की नियुक्ति भी की थी। अब बात कर लेते हैं बंगाल विभाजन की, जहां पर हमारे राष्ट्रीय आंदोलन के प्रथम चरण का अंत होगा। बंगाल विभाजन 1905।